दोस्तों, अगर आप चाहते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने pahchanpatra sankhya को जानना, यानी कि voter id card sankhya को जानना, तो किस प्रकार से आप जानेंगे, तो आज की इस वीडियो में हम आपको लाइव दिखाएँगे कि किस प्रकार से आप अपना pahchanpatra sankhya निकाल सकते हैं बिल्कुल आसानी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, pahchanpatra sankhya जानने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ से सर्च बार में आपको टाइप कर देना है वोटर हेल्पलाइन। अब दोस्तों, वोटर हेल्पलाइन सर्च करने के बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं हम इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखे हैं। आपको नॉर्मली ओपन के जगह इंस्टॉल दिखेगा, वहाँ से क्लिक करके नॉर्मली आप इसे इंस्टॉल कर लें। इसके बाद ओपन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको नजर आएगा। नॉर्मली यहाँ पे जो देख पा रहे हैं search your name in electoral roll, इस पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं टोटल तीन ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। पहला जो है सर्च बाय बार कोड और दूसरा है सर्च बाय डिटेल्स। तो हम क्या करेंगे, सर्च बाय डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों सबसे पहले आपको अपना नाम डाल देना है, इसके बाद फादर का नाम डालेंगे और साथ ही यहाँ पे एज पूछा जा रहा है तो आपको एज डाल देना है। इसके बाद जेंडर सेलेक्ट करेंगे और साथ ही यहाँ से स्टेट और जिला और साथ ही जो भी आपका कंस्टिट्यूएंसी है वो सेलेक्ट करके नॉर्मली आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने सारा डाटा को डाल लिया है। नॉर्मली यहाँ से सर्च पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों सर्च होने के बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा पहचान पत्र की जो संख्या है वो उभर के आ गया है। तो कुछ इस प्रकार से आप बिल्कुल आसानी के साथ अपना पहचान पत्र का डिटेल्स निकाल सकते हैं अपने मोबाइल से घर बैठे बिल्कुल आसानी के साथ। और साथ ही अगर आप चाहें इसे download करना तो यहाँ से क्लिक करके download कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं शेयर करना तो इस पर क्लिक करके आप किसी के भी व्हाट्सएप या फिर फेसबुक पे जहाँ मन है वहाँ आप इसे शेयर कर सकते हैं।